हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल study mafia पे। तो आज की इस वाले वीडियो लेक्चर में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं क्लास फोर चैप्टर वन, जो कि हमारा द ग्रीन प्लांट। हम ये Science से पढ़ने जा रहे हैं। मैंने इसका पार्ट वन बना दिया है, तो आपने अगर पार्ट वन अभी तक नहीं देखा है तो प्लीज़ यार जल्दी से जाके पार्ट वन देखो, देन पार्ट टू देखना। और आपने अगर पार्ट वन देख लिया है तो आप पार्ट टू देख लो। तो जैसे कि आप लोग को याद होगा कि लास्ट वाले वीडियो में हमने चेक पॉइंट वन हमारा पूरा हमारा कंप्लीट हो चुका था। हाँ, अब यहाँ से हमें पढ़ना है interdependence among plant and animal. तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। Plants and animal are dependent upon each other for their survival. Plant और एनिमल एक दूसरे पे डिपेंड है, किसके लिए? जीने के लिए। फूड की इस पे डिपेंड है। देखिए यहाँ पे फूड आपको दिख रहा है, चलिए ये वाला पढ़ लेते हैं ज़रा। Plant are the main producer of food. जो प्लांट हैं वो मेन प्रोड्यूसर है फूड के। जैसे हमें आपको पता ही है प्लांट से हमें फ्रूट मिलते हैं एंड उनके हम लोग रूट को भी खाते हैं। जैसे कैरेट है, हमसे उनको फ्रूट मिलते हैं, वेजिटेबल मिलता है उनसे हमको, तो हमें और भी चीज़ें मिलते हैं। हम लोग को ये गुलाब भी मिलता है, मतलब फ्लावर्स मिलते हैं ना हमें। सो चलिए आगे देखते हैं। The energy stored in the form of starch plant is transferred to animal when they eat plants. हाँ, तो जैसा कि मैंने पहले वाले वीडियो लेक्चर में बताया था पार्ट वन में कि वो जो खाना बच जाता है तो वो स्टार्च के फॉर्म में अपने में रख लेते हैं, बहुत सारे अपने पार्ट में भेज देते हैं। और जब जो एनिमल्स हैं वो उन प्लांट्स को खाते हैं, वो उन प्लांट्स को खाते हैं तो जितना खाना स्टोर था, जितना उन्होंने बना के अपने लिए रखा था, वो एनिमल्स खा जाते हैं, तो वो, वो एनिमल्स उन पे डिपेंड हुए। चलिए, animal use this energy to work, grow and store. Animal इस एनर्जी को क्यों यूज़ करते हैं? बढ़ने के लिए, काम करने के लिए। And store a part of this energy in their body, और वो भी इस एनर्जी को अपने बॉडी में स्टोर करके रखते हैं। When the carnivorous or omnivorous eat this plant, the energy again passes into the body. और जब कार्निवोरस और ओमनीवोरस क्या होता है? कार्निवोरस होता है जो मांस मीट खाता है, उसको हम लोग कार्निवोरस कहते हैं। और ओमनीवोरस मतलब जो दोनों खाता है। और एक और हर्बीवोरस भी होता है, जिसको जो सिर्फ मांस मछली नहीं खाता है, वो सिर्फ क्या खाता है, सिर्फ पूरा प्योर वेज होता है, उसको हम लोग हर्बीवोरस कहते हैं। तो जब when the carnivorous or omnivorous eat this animal, the, the energy again passes into the body. और जब कार्निवोरस ओमनीवोरस इन जानवरों को खाता है तो जो एनर्जी थी इनके पास वो उनके बॉडी में ट्रांसफ़र हो जाती है। ऑफ द कार्निवोरस और ओमनीवोरस, किसके? कार्निवोरस और ओमनीवोरस के बॉडी में in the form of food. किसके फॉर्म में ट्रांसफ़र होते हैं? वो फूड के फॉर्म में। This form a kind of chain where energy flow from the sun to the plants and then to animal in the form of food. हाँ, तो इसी तरीके से होता है ये फूड चेन। पहले सनलाइट से प्लांट के पास आया, प्लांट ने अपना खाना बनाया, फिर अलग-अलग पार्ट में भेजा फिर जब एनिमल्स ने हर्बीवोरस एनिमल ने उनको खाया तो उनके बॉडी में ट्रांसफ़र हुआ। फिर जब कार्निवोरस और ओमनीवोरस ने उनको खाया तो उनके बॉडी में ट्रांसफ़र हो गया। क्लियर है? चलिए अब आगे देखते हैं। क्लियर है यहाँ तक? चलिए अब हम लोग देखते हैं such a chain is called food chain. और ये जो प्रोसेस हुआ इधर से उधर, इधर से उधर, उसको हम लोग क्या कहते हैं? फूड चेन कहते हैं। एक्सचेंज ऑफ गैसेस यहाँ पे हम लोग पढ़ रहे हैं। चलिए ये भी देख लेते हैं ज़रा क्या है। Plant use carbon dioxide to prepare food. Plant क्या यूज़ करते हैं खाना अपने बनाने के लिए? वो लोग ऑब्वियसली कार्बन डाइऑक्साइड यूज़ करते हैं। मैंने अगली वीडियो लेक्चर में आपको बताया था कि वो और कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं। In the process they release oxygen, ये मैंने बता दिया आपको अभी। Animal use this oxygen to breathe. और एनिमल ये कार्बन डाइऑक्साइड को क्यों यूज़ करता है? अपना खाना बनाने के लिए। Animal use this oxygen to breathe. और एनिमल भी ऑक्सीजन यूज़ करते हैं सांस लेने के लिए। हमें चाहिए तो एनिमल को भी तो चाहिए होगा। Animal breathe out carbon dioxide which is used by the plant. हाँ देखिए फिर से इस लाइन को यहाँ पे रीड करते हैं। Animals breathe out carbon dioxide, वो एनिमल जो होते हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड ब्रीथ करते हैं which is use to by plant, जो प्लांट में होते हैं। Hence there is carnivorous exchange of gases that take place in nature. ये देखिए hence there is continuous exchange of gases. और यहाँ पे कंटिन्यूअस एक्सचेंज ऑफ गैसेस हो रहे हैं, जैसे एक जगह से दूसरी जगह, ये पहले इसने इसको एनर्जी दी, फिर उसको उसने एनर्जी दी, फिर उसको ओमनीवोरस और कार्निवोरस ने एनर्जी दे दी। तो ये नेचर से हो रहा है। चलिए अब हम लोग जैसे यहाँ पे देख पा रहे हैं ये ट्री है, ये पहले ये सनलाइट ले रहा है ट्री, यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ, ये ट्री सनलाइट ले रहा है, एक सेकंड, ट्री सनलाइट ले रहा है, then ये ऑक्सीजन प्रोड्यूस कर रहा है, उसके बाद ह्यूमन कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहा है, फिर जब एनिमल इसको खा रहे हैं तो उसमें भी कार्बन डाइऑक्साइड आ रहा है। समझ गए? चलिए अब आगे बढ़ते हैं। नहीं समझे? आप सोच रहे होंगे कि सर ने जल्दी जल्दी क्या समझा दिया, फिर से मैं समझा देता हूँ। देखिए पहले ये सन से एनर्जी ले रहे हैं, then ये हाँ ऑक्सीजन रिलीज करें, then हम ह्यूमंस ये कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करें, जिससे वो अपना फूड प्रिपेयर कर रहे हैं। इसे क्या प्रिपेयर कर रहे हैं वो अपना फूड, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, अपना फूड प्रिपेयर करें। और then ये जो बियर है उनको खा रहा है, मतलब डियर है उनको खा रहा है, और जो बियर है उसको खा लेता है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। सम अमेजिंग डिफरेंट ऑर्गेनिज्म। आपको इस पैराग्राफ को पढ़ने से पहले कुछ मैं बताना चाहता हूँ कि कुछ ऐसे, आप मानो या ना मानो, कुछ ऐसे भी प्लांट्स होते हैं जो ओमनी कार्निवोरस होते हैं। आप मानो या ना मानो, आप भी सोच रहे सर आप क्या बोल रहे हो, तो आप इस पैराग्राफ को पढ़ोगे तो आपको समझ आ जाएगा। Cactus, a cactus does not have leaf. जो कैक्टस होता है उसके पास कोई लीव नहीं होती है। It has leaf that reduce to spines. उसके पास जो लीव होती है वो किस कैसा होता है, कांटेदार, क्योंकि वो कैक्टस कहाँ पे पाया जाता है, सही जवाब राजस्थान में पाया जाता है, मीन्स डेजर्ट एरिया में पाया जाता है। और डेजर्ट एरिया में तो पानी मिलता नहीं है, मेरे बच्चे बहुत तेज हैं, उनको तो पता ही होगा डेजर्ट एरिया में पानी मिलता नहीं है। और ये अपने रूट को पानी के खोज में बहुत दूर दूर तक भेजता है और जहाँ से भी पानी मिलता है ये उसको अपने पास रख लेते हैं। और इनकी वो गोल मटोल जैसे हमारी नॉर्मल जगह पे लीव्स होती है, इनकी ऐसी क्यों नहीं होती है, क्योंकि अगर वैसी लीव रहेगी तो इनमें से पानी निकल जाएगा, इसीलिए इनकी कांटेदार लीव्स होती है कि पानी इनसे ना निकल पाए। Serving to protect the loss of water, इसीलिए इनको इस टाइप से बनाया जाता है। It green stem make food, इनके जो ग्रीन स्टीम होते हैं वो क्या करते हैं, खाना बनाते हैं। अब वेनस फ्लाई ट्रैप, ये एक इंसेक्टिवोरस प्लांट है। It is both a producer and a carnivore. ये प्रोड्यूसर भी और कार्निवोरस भी। कार्निवोरस मैंने बता दिया था, दोबारा बता देता हूँ। कार्निवोरस वो होता है जो सिर्फ मांस खाए। आगे देखते हैं, जैसे हमारा लायन एग्जाम्पल ले लेते हैं, टाइगर ले लेते हैं, ये दोनों सिर्फ मीट खाते हैं। It it gets energy from the sun and transfer into the food. ये एनर्जी सन से एनर्जी लेते हैं और कहाँ पे फूड में अपने ट्रांसफर करते हैं फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस से। It is also has a very unique feeding habitat. It is depend on insect for nutrients. और इनकी खास बात सबसे ये है, ये, ये न्यूट्रिएंट्स के लिए किस पे डिपेंड रहते हैं, प्लांट्स पे नहीं। ये न्यूट्रिएंट्स के लिए प्लांट पर डिपेंड नहीं रहते हैं, ये इंसेक्ट्स पे डिपेंड रहते हैं। It catches a prey mainly insects and trap them it leaves. अब बोलेंगे ये आ, वो उनको अपनी तरफ, ये बहुत देखने में अट्रैक्टिव होते हैं, ये देखने में बहुत अट्रैक्टिव होते हैं, इसीलिए जो इंसेक्ट्स होते हैं इनकी तरफ खींचे जाते हैं और जैसे ही वो इनमें टच होते हैं ये उनको पकड़ लेते हैं। Such plant are known as insectivorous plant, और इसी प्लांट को हम लोग इंसेक्टिवोरस प्लांट कहते हैं। Other example of insectivorous plant are sundew and pitcher plant. और जो दूसरा एग्जाम्पल है इंसेक्टिवोरस प्लांट का वो सनड्यू है और क्या है हमारा पीचर प्लांट। सनड्यू और पीचर प्लांट की एक एक फोटो दी गई है, आप लोग देख सकते हैं। चलिए देख लिया। चलिए अब हम लोग नॉन ग्रीन प्लांट की तरफ समझते हैं। आपने पढ़ते पढ़ते तो यहाँ पे देख ही लिया होगा, समझ ही लिया होगा नॉन ग्रीन प्लांट का मतलब क्या होता है। मैं समझा देता हूँ। नॉन ग्रीन प्लांट वो होते हैं जिसमें कोई इसमें क्लोरोफिल नहीं पाया जाता है। क्लोरोफिल मैंने पार्ट वन में वीडियो लेक्चर में पूरा अच्छे से समझाया था, आप उस वाली वीडियो को जाकर देख सकते हैं।
This plant do not have chlorophyll, मैंने बता दिया इन प्लांट के पास क्लोरोफिल नहीं होता है। Hence they can not photosynthesis, और इनके पास फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस भी नहीं होता है। This plant grow on dead and decaying organism matter and absorb food from them. अब आप लोग सोच रहे होंगे कि सर आप ये क्या बोल रहे हैं, अगर ये नॉन ग्रीन होता है, इनमें क्लोरोफिल का प्रोसेस ही नहीं होता, ये खाना ही अपना नहीं बनाता, तो ये जिंदा कैसे रहते हैं? रुको भाई बता रहा हूँ। ये जो dead and decaying organism matter होते हैं ये उनको खाकर अपना पेट भरते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे ये एक इनका एग्जाम्पल कैरोल रूट हो गया और इंडियन पाइप, तो आप लोग देख सकते हैं कैरोल रूट और इंडियन पाइप को आपको दिख रही है। चलिए अब यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे पढ़ते हैं। Some plant, some plants like croton have purple और रेड लीफ, मतलब एक प्लांट है कॉरेटॉन, उसके पास पर्पल और रेड लीफ होती है। They contain chlorophyll which is hidden behind the dark colour, और उनके पास क्लोरोफिल होता है जो कहाँ छुपा रहता है, उनके जो उनका डार्क कलर होता है वो उनके अंदर छुपा रहता है। This plant can make it own food, और ये प्लांट अपना खुद का फूड बनाते हैं। चलिए यहाँ पे देखते हैं पैरासाइट प्लांट, पैरासिटिक प्लांट इसको बोलते हैं, पैरासाइट नहीं है सॉरी। आगे देखते हैं, some plant depend on other plants particularly और कंप्लीटली फॉर their nutrients. हाँ, कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जो दूसरे प्लांट पे पूरी तरीके से डिपेंड होते हैं कि वो खाना देंगे हमें, और कम्प्लीटली, हाँ यहाँ तक पढ़ लिया, न्यूट्रिएंट्स के लिए उन्हीं पे पूरे डिपेंड रहते हैं। Such plant are called parasitic plant, और इन्हीं प्लांट को हम लोग क्या कहते हैं, parasitic plant. They usually damage the plant on which they grow. For example castor and maso Mastiloto और क्यूस्कुटा। देखिए they usually damage the plant on which they grow, वो उसी प्लांट को डैमेज करते हैं जिस पे वो ग्रो होते हैं। ठीक है, इसका एग्जाम्पल मैंने दे दिया। चलिए अब एक्टिविटी फाइव पे आते हैं। आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं, यस। चलिए aim to show that fungi grow on decaying material, हम लोग को इसमें शो करना है कि जो फंगी है वो डिकेइंग मैटर पे ग्रो होता है। चलिए अभी देखते हैं। Take a slice of bread, आपको एक ब्रेड, ब्रेड का स्लाइस लेना है। मॉइस्चन इन विथ वाटर, उसको वाटर में डालना है। Now place the bread in a dish and keep it warm, और एक उसको डिश में डालना है then, और उसको गर्म होने देना है। Dark place for a few days, और उसको एक अंधेरी जगह पे छोड़ देना है कुछ दिनों के लिए। आप लोग एक दो दिनों के लिए छोड़ दें। Observation, after a few days you will see some cottony greenish growth on their slice of bread, और देखेंगे तो कुछ कॉटेनी और ग्रेनिस उस पर ग्रो होने लगेंगे। किस पे? ब्रेड पे। This growth is fungus आकार ब्रेड मोल्ड, और ये फंगस होते हैं जिनको हम लोग ब्रेड मोल्ड भी कहते हैं। अब यहाँ पे देख लेते हैं आखिरी line, a bread with mould is harmful as should not be eaten, और अगर आप ब्रेड माउल्ड के साथ खाएँगे तो ये आपके लिए सेहत के लिए हानिकारक होती है। तो इसी के साथ होता है हमारा चैप्टर खत्म। अब हम लोग इसके कीवर्ड्स डिस्कस करने जा रहे हैं। ये देखिए इसके कुछ कीवर्ड्स मैंने लिखे हैं। देखिए chapter one the green plants के कुछ कीवर्ड्स हैं, इसको हम लोग कराते हैं। Chapter one the green plants के कीवर्ड्स। चलिए, chlorophyll. Chlorophyll a green pigment present in green leaf stem leaf and stem of plant. मतलब इसका मतलब क्या होता है, क्लोरोफिल एक ग्रीन पिगमेंट, एक ऐसा पिगमेंट जो प्रेजेंट रहता है ग्रीन लीव में और कहाँ पर, स्टीम ऑफ प्लांट, प्लांट के स्टीम में। अब लीफ ब्लेड हम लोग देख लेते हैं दूसरा, फ्लैट पार्ट ऑफ लीफ। मैंने आपको फर्स्ट वीडियो लेक्चर में बताया था, आपने अगर वो वीडियो लेक्चर नहीं देखा है तो प्लीज़ उस वीडियो को लेक्चर को जाकर देख लीजिए। तो लीफ ब्लेड मतलब होता है फ्लैट पार्ट ऑफ लीफ जो बराबर हो, फ्लैट पार्ट ऑफ लीफ सीधा हो। Leaf apex a tip of a leaf जो लीफ का टिप हो। मिडरिब देखते हैं, the main vein that run through the centre of leaf, वैसा वेन जो सेंटर में लीफ के जाता हो। Photosynthesis a process in which green plant use light to convert water and carbon dioxide. यहाँ पे फोटोसिंथेसिस पर है वो प्रोसेस जो लाइट को वाटर में कन्वर्ट करे और कार्बन डाइऑक्साइड को अपने फूड में कन्वर्ट कर दे, उसको हम लोग क्या कहते हैं, सही जवाब फोटोसिंथेसिस। और insectivorous plant, the carnivorous plant that trap and kill insect for food, वैसा प्लांट जो कार्निवोरस हो और ट्रैप करके किसको अपने खाने के लिए इंसेक्ट और फूड बनाए, इंसेक्ट्स को खाए और अपना फूड चले खाए। समरी अब देख लेते हैं जरा, ये देखिए para. The leaf of a plant is green in colour because the presence of pigment called chlorophyll. Summary बहुत इंपॉर्टेंट होती है, आप लोग इसको याद करने एग्जाम में आपकी मदद कर सकती है। इसमें कुछ क्वेश्चन घुमा के दे सकते हैं। The leaf of a plant in, आपको पूछेगा कि, अ, ये पूछ सकता है कि उसमें क्या प्रेजेंट होता है लीफ में कि वो ग्रीन हो सकता है, तो आपको सीधा सीधा ये आंसर देना है, the leaf of a plant is green is because of presence of pigment called chlorophyll. क्यों होता है उसमें ग्रीन लीफ इसलिए, अ, ग्रीन कलर की होती है, लीफ इसलिए ग्रीन कलर की होती है कि उसकी, उसमें एक ग्रीन पिगमेंट पाया जाता है, उसको, उस पिगमेंट को हम लोग क्या कहते हैं, सही जवाब क्लोरोफिल। दूसरा नंबर देखते हैं, the chlorophyll in leaf trap energy from sunlight and help to make for plants. मतलब दो क्लोरोफिल होती है, देखिए फिर से पढ़ते हैं, the chlorophyll in leaf trap energy from sunlight and help to make food. ठीक है, इसीलिए ये इंपॉर्टेंट है। थर्ड नंबर देखते हैं, the main part of leaf and leaf blade midrib vein and stomata. जो लीफ का मेन पार्ट होता है वो क्या है, लीफ ब्लेड है, मिड्रिब है, साइड वेन है और स्टोमाटा है। स्टोमाटा मैंने बताया था आपको, यस। Plants make food with the help of sunlight, carbon dioxide and water. Plant किसकी मदद से खाना बनाता है?
अपना फ़ूड किससे प्रिपेयर करता है? किसकी मदद से? सही जवाब सनलाइट, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर। आखिरी नंबर देख लेते हैं, last. Plant and animal are interdepend on each other. Plant और एनिमल होते हैं एक दूसरे पे डिपेंड होते हैं।